हेलो बच्चों, मेरा नाम है विवेक शर्मा और आप सभी का स्वागत करता हूं ED Academy में लर्निंग विद एक्सेलेंस। ठीक है, आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है हमारा proof of irrationality. बच्चों ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों होता है, ध्यान से सुन लो। पिछले 2017-18 से जब से बोर्ड स्टार्ट हुए हैं वापस से ये क्वेश्चन रिपीटेटिवली आया, हर बार तीन या चार मार्क्स में आया और बच्चे इसको साल भर सिखाने के बाद भी गलत करते हैं। प्रॉब्लम कुछ नहीं है इस सवाल में, बट प्रॉब्लम ये हो जाती है बच्चों के लिए कि वो समझते ही नहीं है, वो सोचते हैं कि ये सवाल नहीं आएगा नहीं आएगा, और ये सवाल हर साल आता है। तो इस बार हम क्या कर रहे हैं, इस बार हम इस सवाल को, इस टॉपिक को बहुत ऐसे सीखेंगे ताकि ये टॉपिक इस साल के बच्चों के लिए कभी प्रॉब्लम क्रिएट ना करे, उनके लिए ये हमेशा उनको आए और फिर उसके वो फुल मार्क्स लेकर आए। क्लियर? तो इस सवाल को स्टार्ट करते हैं और हमारा जो टॉपिक है proof of irrationality, इसको जब भी हमें करना है तो ध्यान से देखो, हमारी दो बेसिक नीड्स हैं, दो बेसिक जरूरतें हैं। यदि हमने ये दोनों समझ ली तो इस सवाल को करना हमारे लिए आसान हो जाएगा, वहां पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्या क्या है? पहला है बेसिक डिवीजन रूल। अब बेसिक डिवीजन रूल कौन सा होता है, ध्यान से सुनो। एक तो आपने ये वाला पढ़ा होगा कि यहाँ डिवीजर होता है, यहाँ डिविडेंड होता है, यहाँ क्वोशेंट होता है और यहाँ रिमाइंडर आ जाता है नीचे, ये तो पढ़ा है। पर हम यहाँ पर इस रूल की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात करें एक प्राइम नंबर से रिलेटेड सवाल की, एक प्राइम नंबर से रिलेटेड रूल की। तो डिवीजन में एक ऐसा रूल भी होता है, आज से पहले नहीं पढ़ा होगा आपने इसलिए आपको याद नहीं होगा, तो आज पहली बार आप इस रूल को पढ़ेंगे तो बहुत ध्यान से पढ़ेगा ताकि आगे से आपको दिक्कत ना आए। और दूसरा कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड क्या होता है? आपने वर्ड सुना होगा कॉन्ट्राडिक्ट। कॉन्ट्राडिक्ट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को गलत साबित कर देना। कॉन्ट्राडिक्ट करना, बात को, जो बात बोली गई है वो ऐसा हो नहीं रहा है, और यदि बात ऐसी नहीं हो रही है जैसी बोली गई थी तो इसका मतलब वो अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। तो proof of irrationality करते टाइम हमें यही बात ध्यान रखनी है कि हम दो चीजों पर ध्यान देंगे, पहला बेसिक डिवीजन रूल पर और दूसरा कॉन्ट्राडिक्शन मेथड पर। मतलब हम अपनी कही गई बात को ही कॉन्ट्राडिक्ट कर देंगे, गलत साबित कर देंगे, और जब हम बात को गलत साबित करेंगे तो ऑटोमेटिकली दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएगी। ठीक है, क्या करना है, क्या चीजें हैं वो अभी आपको समझाता हूं। स्टार्ट करते हैं बेसिक डिवीजन रूल से। बेसिक डिवीजन रूल क्या था बच्चों, ध्यान से सुनो, वो वाला डिवीजन वाला नहीं, मैंने पहले भी समझा दिया। क्या कह रहा है, if p is a prime number given the and a square is divisible by p, p एक प्राइम नंबर है और a square is divisible by p, मतलब a square is divisible by p। ठीक है, जहां पर p किसको डिनोट कर रहा है, प्राइम नंबर को।
क्लियर? जहां पर p किसको डिनोट कर रहा है, प्राइम नंबर को। तो अब आप ये बात सुन लो, क्या लिखा हुआ है, then it can be said that p also divides a। क्या? If a square is divisible by p, then a is also divisible by p होगा। क्या मतलब, कोई भी नंबर ले लेते हैं, एग्जांपल के लिए हमने कोई भी नंबर का स्क्वायर लिया है, जैसे 12 का स्क्वायर 144, और 144 एक प्राइम नंबर 2 से डिवाइड हो रहा है, तो वो क्या कहना चाहता है, यदि 144 जो कि एक स्क्वायर है 12 का, तो यदि ये 2 से डिवाइड हो रहा है तो इसका जो अंडर रूट है मतलब 12, वो भी किससे डिवाइड होगा, 2 से डिवाइड होगा। बहुत बेसिक सी बात थी। अब 144 एक्चुअली आप देख रहे होंगे 3 से डिवाइड होता है, तो ये 3 से डिवाइड होता है, इसलिए 12 भी 3 से भी डिवाइड होगा। ध्यान से देख लो, यस और नो, 12 3 से भी डिवाइड हो रहा है। तो अब बात आपके दिमाग में आती है, सर ये 144 है, ये 4 से डिवाइड हो रहा होगा, बिल्कुल हो रहा होगा, हो रहा है, तो ये वाला भी 4 से डिवाइड हो रहा है, बात सही है। पर पहली बात ये आ गई कि ये जो 4 है ये प्राइम नंबर नहीं है। हमने यहाँ पर बच्चों जितनी बात की है उस बात में हमारे लिए ये जो नंबर होता है ये प्राइम होना जरूरी है। डिवाइड के बाद जो डिवीजर जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये डिवीजर हमारा प्राइम होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि अब आप देख लो ये डिवाइड बाय 6 भी हो जाता है, ये भी हो रहा है, ठीक है, ये भी डिवाइड बाय 6 हो रहा है, पर आगे आप चलते जाओगे, ठीक है, और आगे आप चलोगे तो जरूरी नहीं है कि ये बातें सबके लिए प्रूफ हो जाएं। क्लियर, समझ में आ रहा है? बेसिक एग्जांपल 144 is divisible by 8 है कि नहीं है, पहले तो देख लो। 8 के टेबल से 8 वन जा 8 और 6 रिमाइंडर आया तो 64 बना, जिसका मतलब कितना हो जाता है 8 टाइम्स, ठीक है। तो 144 is also divisible by 8, but क्या आपका 12 जो है वो डिविजिबल बाय 8 है? नहीं। बात समझे? तो अक्सर बच्चे इस सवाल को करते टाइम ये गलती कर देते हैं कि वहां पर यदि अंडर रूट 21 लिखा है तो वो 21 से डिवाइड करना चालू कर देते हैं। ऐसा नहीं होगा बच्चों, 21 में दो प्राइम नंबर छुपे हुए हैं, 7 एंड 3। तो जब आप ये रूल लिखने जाएंगे तो वहां पर आपको 7 और 3 की बात करनी होगी। क्लियर? तो ये कैसे होगा ये अभी आपको इस वीडियो के एंड तक और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलो एक और एग्जांपल देख लेते। 225 is divisible by 3 is divisible by 5, इसलिए 15 तीन दो नंबर से श्योरली डिवाइड होगा, 3 से और 5 से। 225 और भी कई नंबरों से डिवाइड हो रहा है, जैसे 75 है, है ना। 225 is also divisible by 75, 3 times में डिवाइड हो जाता है। बट क्या 15 75 से डिविजिबल होगा? नहीं। तो बात समझ में आई कि हम क्यों कहते हैं प्राइम नंबर की, क्योंकि यदि प्राइम नंबर ऊपर डिवाइड कर रहा है तो नीचे भी डिवाइड करेगा, मतलब यदि स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो स्क्वायर रूट को भी डिवाइड करेगा। बात समझ में आ गई हो? तो इसी रूल का हम सबसे ज्यादा यूज करेंगे यहां पर।
तो इसलिए इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात समझते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। जो बात मैंने आपको बहुत इजीली समझाई है वो क्या थी और क्यों थी, ध्यान से देखो बच्चों। हमारी यदि बेसिक पे चले तो रियल नंबर जो होते हैं वो दो कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। एक होता है हमारा रैशनल नंबर और एक होता है हमारा इरेशनल नंबर, ठीक है। रियल नंबर मतलब नंबर्स की जितनी कैटेगरीज हमें पता है उनको सबको क्लब करके हम बोलते हैं रियल नंबर। उस रियल नंबर में को यदि हम आगे डिवाइड करें तो दो कैटेगरीज ही डिवाइड होती हैं। सारे नंबर या तो रैशनल की कैटेगरी में आएंगे या आधे जो बचे नंबर हैं वो इरेशनल की कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। प्रीवियस वीडियोस में हम आपको समझा चुके हैं कि रैशनल नंबर क्या होते हैं, इरेशनल नंबर क्या होते हैं और कौन-कौन से रैशनल नंबर यहाँ आएंगे, कौन से इरेशनल नंबर यहाँ आएंगे। क्लियर? तो ये सारी चीजें तो हमने आपको समझा दी। बट अब यहां पर कॉन्ट्राडिक्शन मेथड क्या कहता है वो भी बहुत ध्यान से सुनो कि यदि कोई नंबर रैशनल नहीं है, मान लो आपने कोई भी नंबर लिख लिया है एक्स वाई जेड, अब यदि ये रियल नंबर की कैटेगरी में एग्जिस्ट करता है तो इसके पास दो ही ऑप्शन बचते हैं। एक्स वाई जेड पूरा एक नंबर है और इस एक्स वाई जेड या तो रैशनल नंबर की कैटेगरी में जाएगा या इरेशनल नंबर की कैटेगरी में जाएगा। एक नंबर दोनों कैटेगरीज में नहीं जा सकता। अब इस नंबर की यदि हम बात करें तो ये जो नंबर है या तो रैशनल है या इरेशनल है। यदि मैं ये कोशिश करता हूं कि ये रैशनल हो जाए, बट किसी रीजन से मैं अपनी बात को गलत साबित कर देता हूं, मैं कहता हूं नहीं यार ये रैशनल होना चाहिए था बट ये रैशनल नहीं हो रहा है, तो रियल नंबर की कैटेगरी में एग्जिस्ट करने वाला वो नंबर जो रैशनल नहीं हो रहा है कहां चला जाएगा? इरेशनल की तरफ। कहां चला जाएगा? इरेशनल की तरफ। तो यहां से हम कॉन्ट्राडिक्शन मेथड समझते हैं जो क्या लिखा हुआ है, in the category of a number if a number is not a rational number then it is a irrational number. Simple सी बात कि यदि एक रियल नंबर की कैटेगरी में हमने किसी नंबर को लिया है जो कि रैशनल नहीं है तो किस कैटेगरी में चला जाएगा? इरेशनल की कैटेगरी में चला जाएगा। बात समझ में आई? तो ये दो रूल्स हम यूज करेंगे हमारे किसी भी अंडर रूट के नंबर को इरेशनल प्रूफ करने के लिए। कौन से नंबर्स? जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, मैं नॉर्मली इनको कहता हूं नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स, ठीक है, जैसे root two, root three, root five. Root four क्यों नहीं आया? क्योंकि एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। क्लियर? तो फोर को आप ब्रेक कर दीजिए टू इंटू टू में, तो टू बाहर आ जाएगा। तो ये तो रैशनल है, इरेशनल थोड़ी है। तो हम किसकी बात करें? नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स की, ऐसे नंबर जो एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। क्लियर? चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का basic topic proof of irrationality. और मैंने आपके लिए एग्जांपल लिया है किसका? रूट टू का। तो हमें इस चैप्टर में, इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? रूट टू का इरेशनल। ऐसे मैं आपको दो क्वेश्चंस करवाऊंगा और एक आपको होमवर्क भी दूंगा ताकि आप खुद से भी कर सके और कोई गलती आए तो आप देख सकते हैं प्रीवियसली और फिर उसको समझ सकते हैं। Prove that root two is an irrational number. बेटा ये सवाल एज इट इज आता है, यदि बोर्ड में आएगा तो ये सवाल एज इट इज लिखा आएगा, prove that root two is an irrational number. इसके अलावा आपको कोई बात नहीं दी गई होगी। अब इसको कैसे सॉल्व करना है ध्यान से सुनो। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड पहले स्टार्ट कर देते हैं। क्या होता है ध्यान से देखो। Let root two a rational number. यदि कोई नंबर रियल नंबर की कैटेगरी में जैसा आपको बोल रहा था तो वो या तो रैशनल है या इरेशनल। हम स्टार्ट करते हैं इसको रैशनल लेकर, ठीक है, क्योंकि हमें प्रूफ क्या करना है, इरेशनल। यदि irrational proof करना है तो हम कहां से स्टार्ट करते हैं, रैशनल से। यहीं से कॉन्ट्राडिक्शन मेथड स्टार्ट हो जाता है। तो हम ये मान लेते हैं कि ये एक रैशनल नंबर है, और यदि रैशनल नंबर की डेफिनेशन देखी जाए तो वो क्या होती है, किसी भी नंबर को p बाई क्यू फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया root two can be written in the form of p by q. ये हो गई इक्वेशन वन, इसको इक्वेशन नंबर वन डाल के छोड़ देना। अब क्या होगा, सिंपली यदि हम बात करें root two is equals to P upon Q हो चुका है। अब इसके बाद सिंप्लीफाई की एक ही स्टेप बचती है जो कि होती है क्रॉस मल्टीप्लाई। तो हम यहां से टू को क्यू को इधर भेज देंगे तो ये बन जाएगा root two Q is equals to P. Yes और नो, ये लिख दिया, ठीक है। यहां पर इस चीज को डायरेक्ट स्क्वायर कर दिया गया, वो भी बात सही है, पर हम इसको इस तरीके से करते हैं। क्लियर। अब इसके बाद हमें करना है दोनों साइड स्क्वायर, ठीक है। तो हम दोनों साइड स्क्वायरिंग करते हैं, तो squaring both side of equation one, equation one के दोनों साइड पर हमने स्क्वायर कर दिया। अब बच्चों एक बात बताओ, p बाई क्यू की कंडीशंस आपको पहले ही समझा दी गई हैं। ये एक इरेशनल नंबर है या रैशनल नंबर है, जो भी आपका होता है तो आपको पता होना चाहिए कि जब हम किसी नंबर को रैशनल नंबर मान लेते हैं तो p बाई क्यू फॉर्म में लिखते हैं, और p बाई क्यू फॉर्म में लिखते हैं तो हमें एक बात हमेशा ध्यान रखनी होती है कि p बाई क्यू की कंडीशंस क्या क्या है। एक कंडीशन हर बच्चे को पता होती है, क्या, q can not be zero, q can not be zero. यदि q जीरो नहीं है तो ये रैशनल नंबर हो जाएगा। बट इसके अलावा एक सेकेंडरी कंडीशन होती है जिसके बिना ये proof of irrationality नहीं किया जा सकता, जिसको हम कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे। वो क्या था, ध्यान से सुन लो, वो होता है P and Q are co prime. हम यहां पर इसी बात को लेके चलेंगे कि हमारा Q जीरो नहीं है और साथ ही साथ PQ जो है दोनों को प्राइम है। को प्राइम नंबर आपको प्रीवियस वीडियोस में समझाया गया था कि को प्राइम वो नंबर होते हैं जो कि जिनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है एक्सेप्ट वन। क्लियर। तो P और Q जो है वो को प्राइम होने चाहिए, ठीक है। तो ये दो कंडीशंस ले ली हमने। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, रूट टू को हम क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। एक सेकेंड, ठीक है। तो अब हमने इस इक्वेशन वन के दोनों साइड पर स्क्वायर कर दिया है, जिससे कि क्या बन जाएगा, रूट टू का स्क्वायर टू और p अपॉन क्यू का square p square upon q square हो जाता है, ठीक है। इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो क्यू स्क्वायर नीचे की तरफ लिखा होगा जो कि टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो देखो कैसे होगा, two is equals to P square upon Q square, Q square उधर मल्टीप्लाई हुआ तो two Q square is equals to P square.
ये बात आ गई, यही चीज यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। और हमने इसको क्या नाम दे दिया, इक्वेशन नंबर टू। इसको हमने क्या नाम दिया है, इक्वेशन नंबर टू। क्लियर। अब यदि हम अपनी थ्योरम की बात करें, देखो ये वो कंडीशन आ गई जहाँ से हमें बेसिक डिवीजन रूल लगाना है, ठीक है। तो बात समझते हैं क्या लिखा हुआ है, क्या कह रहा है कि if p is a prime number given and a square is divisible by p, वही बात जो अभी आपको समझाई गई थी वही स्टेटमेंट वापस से लिखा हुआ है। तो अब क्या कह रहा है ध्यान से देखो, इस चीज को मैं आपको बहुत तरीके से यहाँ दिखा देता हूं। हमने प्रीवियसली ये लिखा है p square is equals to two Q square, ये लिखा हुआ है। अब हम यहाँ पर वो रूल लगाते हैं बेसिक डिवीजन का जो हम आपको समझा रहे थे कि यदि कोई भी नंबर डिविडेंड दो नंबर्स के मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिखा हुआ है तो इनमें से किसी एक को आप डिविजर अज्यूम कर सकते हो और दूसरे को आप क्वोशेंट अज्यूम कर सकते हो। अब ये तो आपकी चॉइस है कि आपको किसको डिविजर अज्यूम करना है और किसको क्वोशेंट। मेरे लिए यहाँ पर टू डिविजर हो जाएगा, क्यों? क्योंकि मेरे को टू से ही काम है। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि पी स्क्वायर जो है वो टू से डिविजिबल होगा, क्योंकि यहाँ लिखे कोई भी नंबर जो होते हैं वो सामने वाले नंबर से डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव बनता है सेवन इंटू फाइव से, इसका मतलब थर्टी फाइव सेवन से भी डिविजिबल है और थर्टी फाइव फाइव से भी डिविजिबल है। तो दोनों में से आप जिसको भी डिविजर लेना चाहो ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर टू को डिविजर की तरह कंसीडर करूँगा और ये बोलता हूँ कि पी स्क्वायर जो है वो टू से डिविजिबल है। क्लियर। अब यहाँ पर वो रूल लग जाएगा क्या कि यदि किसी भी नंबर का स्क्वायर किसी एक प्राइम नंबर से डिविजिबल है तो उसका अंडर रूट पी जो होता है वो भी टू से डिविजिबल होगा। क्लियर। तो इस रूल को हम ये ऐसे ही लिखेंगे भी सर और साथ में इसको एक्सप्लेन भी वापस से वही कर देंगे, ठीक है, कि if a square is divisible by b then a is also divisible by b where b is prime, where b is prime number. Clear बच्चों? तो ये दो बातें बात समझ में आ गई, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, p का जो है एक फैक्टर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ये कौन सी इक्वेशन नंबर चल रही है हमारी, इक्वेशन नंबर टू। कौन सी इक्वेशन नंबर दी इसको हमने, टू। टू क्यों दी, इसका भी रीजन है, वो भी आपको समझाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको टू दे दिया और हमारा यहाँ पर आ गया कि प्राइम फैक्टर p है। क्या बोल रहा है, from the above statement if two is prime factor of p square then two is also a prime factor of p, जो बात आपको समझाई गई। क्लियर। इतना होने के बाद अब क्या बोल रहा है, बात समझो ध्यान से। वो कह रहा है कि p to से डिविजिबल है, यही हो रहा है इसका मतलब। तो अब यदि मैं ये बात समझूं कि p to से डिविजिबल है तो क्या मैं p को टू आर लिख दूँ, कोई भी एक नया नंबर अज्यूम कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि जब भी आप किसी नंबर को स्क्वायर से, देखो प्रीवियसली आपको बताया था 144 जब डिवाइड किया जाता है 2 से तो क्वोशेंट कुछ तो बनेगा, बनेगा। और जब आप 144 का अंडर रूट लाओगे जो कि होता है 12, जब आप इसको 2 से डिवाइड करोगे तो भी तो कुछ क्वोशेंट बनेगा। एक बेसिक सा लॉजिक समझना, क्या ये वाला क्वोशेंट और ये वाला क्वोशेंट सेम होगा? नहीं। आपका दिमाग कह रहा होगा नहीं। ध्यान से सुन लो, 72 यहां आएगा और यदि हम करते हैं तो यहां आएगा। क्या ये दोनों क्वोशेंट सेम है? नहीं, ये दोनों क्वोशेंट सेम नहीं है। इसीलिए जब हमने पी स्क्वायर को 2 से डिवाइड किया था तो क्वोशेंट क्या अज्यूम किया था? Q square. बट जब हम पी को डिवाइड करेंगे 2 से तो हमारा कोई नया क्वोशेंट आएगा और उसको मैंने क्या नाम दे दिया है? आर। ठीक है, अब पी को लिखा क्या जा सकता है? P is equals to two R. अब बेसिक इसमें वही ट्रिक चल रही है, क्या? स्क्वायर ऑन बोथ साइड, हम दोनों साइड स्क्वायर कर देते हैं। यदि आपने स्क्वायर कर दिया तो क्या हो जाएगा? P square is equals to four R square. कितना हो जाएगा? Four are square. अब बच्चों एक बात देखना, मैंने इक्वेशन नंबर 1 डाली थी, ये रखी, इसके बाद 2 आ गई। अब 2 इक्वेशन में हमने पी स्क्वायर की वैल्यू क्या डाली है? Two Q square, two Q square. ठीक है, तो पी स्क्वायर की वैल्यू क्या हम लिख सकते हैं यहाँ by equation 2, by equation 2 P square की वैल्यू आप क्या डाल दोगे? Two Q square which is equals to four R square. इसको हम इक्वेशन नंबर 3 काउंट कर रहे हैं, ध्यान रखना। ठीक है, two Q square is equals to four R square. अब आप इसको 2 से 4 को कट कर देंगे तो क्यू स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी? Two are square. अब बेसिक बस यही था हमारा सारा काम जो हो गया। ये देखो यहां पर भी वही कर रखा है, यहाँ के ले रखा है, हमने आर से कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि पी क्यू के साथ रिलेटेड हम क्या आ जाती है? आर। तो इस हिसाब से यदि हम देखें तो Q square is equals to two R square. यदि हम इसकी बेसिक डिटेल पे जाएं आगे तो वही लिखा हुआ है कि यदि क्यू स्क्वायर 2 से डिविजिबल है तो क्यू भी किससे डिविजिबल होगा? Q will also be divisible by 2 हो जाएगा। क्लियर? क्यू जो है वो भी किससे डिविजिबल हो जाएगा? 2 से। अब याद करो मैंने आपको बोला था कि पी और क्यू कैसे होने चाहिए? को प्राइम होने चाहिए। अब को प्राइम के केस में आपका पी और क्यू का एक ही कॉमन फैक्टर आ सकता था जो था 1। बट यहां पर आप देख रहे हो कि पी और Q both are divisible by 2 हो रहा है। और यदि कोई भी रैशनल नंबर पी और क्यू किसी भी एक कॉमन नंबर 1 को छोड़कर डिवाइड कर देता है, कोई भी ऐसा एक कॉमन फैक्टर और मिल जाता है जो 1 के एक्सेप्ट है, 1 को नहीं इंक्लूड कर रहे हैं और कोई दूसरा मिल गया, तो पी और क्यू को प्राइम नहीं रहते। यदि ये दोनों नंबर को प्राइम नहीं है तो इसका मतलब जो हमने बात सबसे पहले स्टार्टिंग में सोची थी, ठीक है, कि पी और क्यू क्या है, एक रैशनल नंबर, रैशनल नंबर बना रहे होंगे, वो बात गलत हो जाएगी। यदि वो बात गलत हो जाती है तो देखो यहाँ पर पूरी बात वही लिखी हुई है। Now according to the initial assumption P and Q are coprime, but the result obtained above denies the assumption which is that P and Q have 2 as a common factor other than 1. जो बात मैं आपको बोल रहा था कि 1 को छोड़ दिया जाए तो P और Q का एक और कॉमन फैक्टर आ गया 2, इसका मतलब P और Q जो है कोप्राइम नहीं है। This kind of contradiction arose with the incorrect assumption. और ये कब क्रिएट होता है, क्या बोल रहा है, सिंपल सी बात, ऐसा कॉन्ट्राडिक्शन या इस तरह का जो अजम्पशन हम करते हैं, अब यदि ये गलत हो जाता है, अजम्पशन यदि हमारा गलत है, इनकरेक्ट अजम्पशन लिया है हमने, तो इस तरह का कॉन्ट्राडिक्शन अरोज होता है। और इस तरह के कॉन्ट्राडिक्शन के अरोज होने का मतलब हुआ है कि हमारा अजम्पशन गलत हो गया। तो इसका मतलब हमने जो अजम्पशन किया था कि root two is an rational number, ये बात गलत हो जाएगी। यदि बात गलत हो गई तो हमें क्या कह सकते हैं, root two is an irrational number. Root two क्या है, एक इरेशनल नंबर है। क्लियर? होप आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि मैं क्या कह रहा हूं। क्लियर? चलो अब सेम क्वेश्चन को हम किसी और नंबर से कर लेते हैं ताकि बच्चों को ये बात भी समझ में आ जाए कि रूट टू हो चाहे रूट थ्री, बात सेम रहती है और सब कुछ सेम करना होता है। ठीक है, तो अब ये फटाफट से ये सवाल हम समझते हैं, इसको हम ज्यादा देर नहीं लगाएँगे, इसमें हम फटाफट से कर देते हैं क्योंकि दोनों रूल आपको याद है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है, हमें लिखना होता है let, let us assume that root three is a rational number. यदि ये रैशनल नंबर है तो इसको क्या लिख सकते हैं, root three is equals to P upon Q. Conditions वही, Q can not be zero and second P and Q are coprime. ठीक है, क्लियर। इसके बाद क्या करना था, मैंने आपको स्टेप्स बताई थी, या तो आप स्क्वायर कर सकते हो या क्रॉस मल्टीप्लाई। पहले हम स्क्वायर ही कर देते हैं या क्रॉस मल्टीप्लाई करें बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो root three into Q is equals to P, ये आ गया क्रॉस मल्टीप्लाई करके। अब इसके बाद हमें करना है square on both side, square on both side. Specific terms है, स्पेसिफिक कंडीशंस है और स्पेसिफिक ही पैटर्न है। यदि आप इस सवाल को इस तरह से करते जाते हो तो कोई भी आपका मार्क्स नहीं काटेगा। ठीक है, स्क्वायर कर दो बोथ साइड तो क्या हो जाएगा, रूट थ्री इंटू क्यू का whole square is equals to P का whole square which is equals to three Q square is equals to P square. ये वो कंडीशन आ गई जहाँ से हमें बातें अज्यूम करनी थी। क्या क्या याद है, इसको हमने इक्वेशन 1 नाम दिया है, इसको इक्वेशन 2, और यहाँ पर हमें पता लगा कि पी स्क्वायर किससे डिविजिबल हो रहा है, 3 से। तो हम क्या लिखेंगे, P square is divisible by three. ठीक है, ये इस लेफ्ट राइट का यदि आपको इशू आता है तो आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, पी स्क्वायर को इधर और थ्री क्यू स्क्वायर को इधर भेज सकते हो, इससे कोई इशू नहीं है। तो P square is divisible by three, it means P is also divisible by three. जब भी आप बच्चों ये बात लिखें तो यहां ध्यान रखना, साइड में वो रूल लिख देना, कौन सा वाला, if a square is divisible by b then a is also divisible by b। ठीक है, ये बात लिखते हैं आपकी आधी बात खत्म होगी। इसको आप इक्वेशन नंबर थ्री नाम दोगे। ठीक है, जैसा हम वहां कर रहे थे वैसा का वैसा ही हम यहां कर रहे हैं, सब कुछ सीधा सीधा है, आपको वही बातें लिखनी है। यहां पर आके p का एक डिविजर क्या आ गया, थ्री आ चुका है। ओके, अब इसको आगे कैरी करते हैं, क्या लिखेंगे, बाय इक्वेशन थ्री। यदि हम इक्वेशन थ्री की बात करें तो इक्वेशन थ्री क्या है, p is three से डिविजिबल है। ये बात मैंने आपको तब भी समझाई थी कि यदि कोई नंबर किसी नंबर से डिवाइड हो रहा होता है तो यहां पर एक नया डिविडेंड, अ, क्वोशेंट आ जाएगा, तो यहां थ्री आर आ जाएगा। Clear, p is equals to three r हो गया। अब फिर वही बेसिक स्टेप, वापस से क्या करना है, square on both side, square on both side. यदि आपने स्क्वायर किया तो क्या हो जाएगा, p square is equals to nine r square, p square is equals to nine r square हो जाएगा। ठीक है, अब यहां से आप बात देखो, वही वाली बात है कि पी स्क्वायर की वैल्यू हम कहां से ला सकते हैं, बाय इक्वेशन टू। तो by equation two P square की वैल्यू आप क्या डाल दोगे, three Q square which is equal to nine r square. Three से नाइन कटेगा तो यहां क्या हो जाएगा, Q square is equal to three r square. Clear, three r square हो जाएगा। इसको आपने इक्वेशन नंबर फोर डाल दिया। अब फोर और आगे चलते हैं तो वहां पर क्या आ जाएगा, जो आपका है Q square is equal to three r square. फिर यहां से वही बात अराइज हो जाती है कि Q square if divisible by three then Q is also divisible by three हो जाएगा। ठीक है, अब इसको आपने इक्वेशन नंबर फाइव डाल दिया। अब देखो हम इक्वेशन तो डालते जा रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस नंबर याद रखना कि किन किन बातों से हमें करना है। हमने यहां पर इस पॉइंट पर आकर इसको इक्वेशन नंबर थ्री बोला, जहां पर हमने बोला कि p का एक फैक्टर है थ्री, इसको हमने बोला फाइव। तो by equation three and five, by equation three and five, simple भाषा में लिखें तो क्या कहना है कि since P and Q have a common factor, three other than one. इन दोनों का एक कॉमन फैक्टर वन था ही ऑलरेडी और थ्री भी आ गया है। So P and Q are not coprime, are not coprime, ये को प्राइम नहीं है, ठीक है। यदि ये को प्राइम नहीं है, so our assumption, our assumption was wrong. यदि सिंपल भाषा में आप ऐसा भी लिख देते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या कह रहा है कि भाई P और Q के को प्राइम नहीं हुआ, और यदि को प्राइम नहीं हुआ तो ये हमारा जो पूरा अजम्पशन था कि वो एक रैशनल नंबर होगा वो गलत हो गया। So our assumption was wrong, so root three is an irrational number. यही आपको प्रूफ करना था और ये प्रूफ हो गया। क्यों? क्योंकि यदि वो को प्राइम हो जाता तो वो रैशनल कैटेगरी में आ जाता, पर वो को प्राइम नहीं हुआ, इसका मतलब कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, और कॉन्ट्राडिक्शन हो गया तो ये इरेशनल नंबर हो गया। बात समझ में आई? अब ये रूट फाइव वाला क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा है, इसको same as it is pattern पे कीजिएगा, आपको पूरा सवाल आ जाएगा। क्लियर? जब आपको पूरा सवाल आ जाए तो ये बात जरूर मेंशन कीजिएगा कि आपको इस मेथड से फायदा हुआ या नहीं हुआ। एक बार करिए, किसी भी जानकार मैथ्स के टीचर को अपने सवाल को चेक करवाइए और आपको पता लग जाएगा कि हाँ बिल्कुल इस तरह से जो मैंने आपको मेथड सिखाया आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, बोर्ड में आपका एक नंबर भी नहीं कट सकता। क्लियर? ये बातें ध्यान रखना बच्चों, मैथ्स में छोटी-छोटी कई चीजें होती हैं जो मैं आपको आगे वीडियोस में लेकर आऊंगा और समझाता जाऊंगा, ठीक है। इसके अलावा अलग से शॉर्ट वीडियोस भी बना देंगे जिसमें आपको समझाया जाएगा कि मैथ्स को करते टाइम आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, ठीक है। तो इन सभी बातों के साथ मैं विवेक शर्मा आपसे लेता हूं विदा, और फिर हम अगले क्लास में इसके कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आएंगे, तो आप उनको भी करना सिखा दिया जाएगा, ठीक है। तब तक चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.